जाकिर नगर बटला हाउस मार्केट में सिविल डिफेंस के वॉलंटियर की तैनाती की जाए।
हमारा चैनल Jamia Nagar Updates आपसे अपील करता है कि आप अपने पर्स, अपनी जेब और अपने बैग का ख़ास ख्याल रखें, नहीं तो आपकी ईद की ख़रीदारी को झटका लग सकता है। जैसे जैसे रमज़ान गुजरता जा रहा है और ईद करीब आती जा रही है, बटला हाउस और जाकिर नगर में भीड़ बढ़ती जा रही है। वैसे तो ओखला के लगभग सभी इलाकों में अब अच्छी-अच्छी दुकानें खुल गई हैं, लेकिन इसके बावजूद हर किसी को लगता है कि ईद की ख़रीदारी बटला हाउस या जाकिर नगर जाए बिना मुकम्मल ही नहीं होती। ऐसा लगता है कि हर किसी की बस एक ही मंजिल है, बटला हाउस। अब चूंकि रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है, ऐसे में ईद की खरीदारी के लिए बटला हाउस और जाकिर नगर में बहुत ज़्यादा भीड़ होने लगी है। इन दिनों यहाँ जो सबसे बड़ी समस्या बनी हुई है वो है ट्रैफिक की ख़राब हालत और पॉकेट मारों का बढ़ता आतंक। मार्केट एसोसिएशन वालों की ये पूरी कोशिश होती है कि आपकी ईद की ख़रीदारी खुशी-खुशी गुजर जाए, मगर इसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ ऐसे लोग मौजूद हों जो ट्रैफिक पर कंट्रोल रखें और ऐसी कोशिश भी करें कि आपके साथ चोरी का वाक़या ना हो जाए। पिछली रात ही मार्केट एसोसिएशन के मोहम्मद वसीम खान ने एक ग्राहक की पच्चीस हज़ार चोरी की रिपोर्ट दर्ज करवाई। इसके अलावा भी रोज़ाना चोरी की कई वारदात होती रहती है, मगर इस पर कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। इन्हीं समस्याओं से निजात पाने के लिए मार्केट एसोसिएशन के खतीब तिहामी ने लाजपत नगर जाकर एसडीएम से मुलाकात की, उनसे रिक्वेस्ट की कि कम से कम रमज़ान के दौरान सिविल डिफेंस के लोग इस मार्केट में तैनात कर दिए जाएं, ताकि एक तो ट्रैफिक पर कंट्रोल किया जा सके और दूसरे जो पॉकेट मार बड़ी संख्या में घूम रहे हैं उनसे मार्केट को पाक किया जा सके।
मैं खतीब तिहामी और इस वक्त हम एसडीएम ऑफिस लाजपत नगर आए हुए थे सिविल डिफेंस के वॉलंटियर्स के डिप्लॉयमेंट के रिगार्डिंग बात करने के लिए एसडीएम साहब से। हमारी एसडीएम हेडक्वार्टर अजय चतुर्वेदी जी से बात हुई है और हमने उनको एक ज्ञापन दिया है और बोला है कि नगर बटला हाउस मार्केट में सिविल डिफेंस के वॉलंटियर की तैनाती की जाए, क्योंकि मार्केट में पिक पॉकेटिंग हो रही है, चोरी हो रही है और ट्रैफिक जाम वगैरह की समस्या है। तो और शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए हमें सिविल डिफेंस के वॉलंटियर्स आप दीजिए। निष्काम सेवा के तहत उन्होंने देने का हमें वादा किया है।
इस संबंध में एक लेटर भी उनको दिया गया है, जिस पर उन्होंने हमें पूरी तरह से आश्वस्त किया है कि सब, अब सभी लोगों की तैनाती जो है वहाँ पर कर दी जाएगी समय पर। बाकी के रमज़ान के जितने भी बाकी दिन हैं उनमें वो लोग वहाँ पर डिप्लॉयड रहेंगे।
वैसे तो मार्केट एसोसिएशन के साथ साथ समाज सुधार ट्रस्ट के लोग भी इस कोशिश में लगे हैं कि आपकी ईद की खरीदारी बहुत ही खुशी-खुशी मुकम्मल हो जाए, मगर इसके बावजूद ऐसे हालात पैदा होते जा रहे हैं जिससे लगता है कि यहाँ सिविल डिफेंस के लोगों की तैनाती ज़रूरी है। हमारा चैनल Jamia Nagar Updates आपसे अपील करता है कि आप अपने पर्स, अपनी जेब और अपने बैग का ख़ास ख्याल रखें, नहीं तो आपकी ईद की ख़रीदारी को झटका लग सकता है।